फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे मसालेदार हरी मिर्च, बहुत ही टेस्टी बनेगी। अगर आपके पास कोई सब्ज़ी नहीं है बनाने के लिए तो इस मिर्ची को ज़रूर बनाइए। दाल चावल के साथ खाइए, रोटी से खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। दो के बदले चार रोटी खा लेंगे। इस तरीके से मिर्चा बनाएंगे, सभी को बहुत पसंद आएगी। चलिए शुरू करते हैं कैसे बनाना है। मिर्ची को मैंने धो लिया है, पानी पोंछ लिया है सूखे कपड़े से, डंडी निकाल लिया है। इस तरीके से बीच से काट लेंगे। इसी तरीके से सारे मिर्च को काट लेंगे। काट लिया है मैंने। एक छोटा बाउल लेंगे, तीन चम्मच रोस्ट बेसन लेंगे, तीन चम्मच मैंने बेसन ले लिया है। अब कुछ मसाले मिलाएंगे। एक चम्मच मैंने लिया है लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच मंगरेल पाउडर, एक से डेढ़ चम्मच लेंगे कुटी हुई धनिया रोस्ट। अब अच्छे से मिलाएंगे। एक चम्मच लेंगे आमचूर पाउडर, नमक मिलाएंगे। अच्छे से बेसन में मसाले को मिला लेंगे इस तरीके से। अच्छे से मैंने बेसन में मसाले को मिला लिया है। मिर्चा लिया है मैंने। मिर्ची में बेसन में तैयार किए हुए मसाले को डालेंगे। अच्छे से मिला लेंगे। ये मैंने लिया है जामुन का सिरका, चार चम्मच जामुन का सिरका डालेंगे। आप चाहे तो और भी डाल सकते हैं। जामुन के सिरके से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और फ़ायदेमंद भी है जामुन का सिरका। जामुन का सिरका डाल के अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मैंने मिला लिया है। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डाल के अच्छे से एक बार फिर से मिला लेंगे। इस तरीके से मसालेदार मिर्चा बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनती है। बिना सब्ज़ी के आप खाएंगे, रोटी से, पराठे से खाइए, सभी के साथ अच्छी लगेगी इस तरीके की मिर्चा। अब इसमें डालेंगे सरसों का तेल गर्म करके। तेल गर्म करके अच्छे से मिला लेंगे एक बार फिर से।
आप इस मिर्चे में बेसन और मसाले की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, मैंने इतना ही डाला है। अच्छे से मैंने मिला लिया है। ये देखिए तैयार है, बहुत ही टेस्टी चटपटी मसालेदार हरी मिर्च। इस तरीके से ट्राई कीजिए, सभी को बहुत पसंद आएगी। दाल चावल से खाइए, पराठे से खाइए, पूड़ी से खाइए, रोटी से खाइए, सभी के साथ अच्छी लगेगी। अगर आपके पास घर में कोई सब्ज़ी नहीं है तो इस मिर्चे को बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। घर में सभी को बहुत पसंद आएगी और काफ़ी दिनों तक आप रख भी सकते हैं इसको बना के। अगर आपको ये टेस्टी मसालेदार हरी मिर्च की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इस तरीके से ट्राई कीजिए, सभी को बहुत पसंद आएगी। वीडियो को दूसरों तक शेयर भी कीजिएगा।